देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर 26 में क्या बोला गया है आपसे, what will be the centroid of the triangle whose vertices are this, this and this. यानी एक ट्रायंगल आपको दे रखी है जिसके तीनों वर्टिसेस गिवन है हमें, और इस ट्रायंगल के अपने को क्या निकालनी है, सेंट्रोइड। तो तीनों वर्टिसेस आप एक बार लिख लो। इसके कोऑर्डिनेट्स क्या है, C minus A, B minus C, C minus A और सी माइनस ए और ए माइनस बी। ये ए है, ये बी है और ये सी। सेंट्रोइड का फॉर्मूला आप सब जानते हो। सेंट्रोइड बच्चों किसी भी ट्रायंगल की कैसे निकाली जाती है, तीनों एक्स कोऑर्डिनेट को ऐड करके थ्री से क्या कर दो, डिवाइड। इसका एक्स कोऑर्डिनेट वर्टेक्स का ये है, इसका ये है और इसका ये, तीनों को ऐड करना, A minus B plus B minus C plus C minus A और थ्री से क्या कर दो, डिवाइड। ऐसे ही सेंट्रोइड का वाई कोऑर्डिनेट कैसे निकालते हो, इन तीनों वाई कोऑर्डिनेट को ऐड कर दो और थ्री से क्या कर दो, डिवाइड, यानी B minus C plus C minus A plus A minus B और डिवाइड बाय थ्री। आप इन सबको ऐड करोगे तो ये क्या आएगा, कट के जीरो आ जाएगा, जीरो बाय थ्री यानी कि zero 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 comma zero इस क्वेश्चन का क्या है, आंसर आ जाएगा। तो आप डायरेक्ट इस क्वेश्चन का आंसर बता सकते थे अगर आपको ये पता है कि हमेशा याद रखना A minus B plus B minus C और प्लस सी माइनस ए, बच्चों इन तीनों का सम हमेशा क्या मिलेगा आपको, जीरो मिलेगा। बस ये बात आपको ध्यान होनी चाहिए। तो आप डायरेक्ट इस क्वेश्चन का आंसर बता दोगे zero comma zero. Question number twenty seven में क्या कहा गया है, the vertices of three point of a parallelogram A B C D are this this and this. यानी कि एक पैरेललोग्राम के अपने को तीन वर्टिसेस दे रखे हैं और अपने को फोर्थ वर्टेक्स निकालना है। एक मैं आपको डायग्राम बना के दिखाता हूँ कि इस क्वेश्चन का क्या मतलब है। ये एक पैरेललोग्राम है ए बी सी डी और इसके ना तीन वर्टेक्स आपको दे रखे हैं। ए के कोऑर्डिनेट क्या है, टू कोमा माइनस वन, बी के कोऑर्डिनेट है बच्चों थ्री कोमा फोर और सी के कोऑर्डिनेट कितने हैं, माइनस टू कोमा थ्री। और आपसे पूछा गया है कि इस डी वर्टेक्स के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे। मैंने क्या मान लिया इसके कोऑर्डिनेट एक्स कोमा वाई। अब आपको पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी पता है कि ये जो डायगोनल होता है ए सी और ये जो डायगोनल होता है बी डी, दोनों डायगोनल का मिड पॉइंट जो होता है ना बच्चों क्या होता है, वो सेम होता है। यानी कि कभी भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए ना पैरेललोग्राम का, आपको क्या करना है, mid point of A C equal रख देना है किसके, मिड पॉइंट ऑफ बी डी के। दोनों के मिड पॉइंट को बच्चों इक्वेट कर दो। बोलो ए सी का मिड पॉइंट आप कैसे निकालोगे, दोनों एक्स कोऑर्डिनेट को ऐड करके टू से डिवाइड करो, two minus two by two, और वाई कोऑर्डिनेट को ऐड करके टू से क्या कर दो, डिवाइड। इसी तरह से बी डी का मिड पॉइंट क्या होगा, x plus three by two और y plus four by two. अब इसको सोल्व कर लो, ये क्या आ गया देखो जीरो बाई टू और टू बाई टू। इसको कैंसिल नहीं करना अपने को, कैंसिल मैं इसलिए नहीं करता क्योंकि अब जब मैं इक्वेट करूंगा ना, ये दोनों मान लो पॉइंट इक्वल है तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट बच्चों इस एक्स कोऑर्डिनेट के इक्वल होगा, यानी कि जीरो किसके इक्वल होगा, x plus three by two. तो एक्स प्लस थ्री क्या आ गया जीरो, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई माइनस थ्री। और इसी पॉइंट का बच्चों वाई कोऑर्डिनेट की बात करें, ये वाला कोऑर्डिनेट इसके इक्वल होगा, तो two by two equal to y plus four by two, ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो वाई प्लस फोर की वैल्यू टू, तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई टू माइनस फोर यानी कि माइनस टू। तो डी के कोऑर्डिनेट क्या आ गए minus three comma minus two. अपने क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा।
अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट्थ में क्या कहा गया है, आपको तीन पॉइंट दे रखे हैं और ये बोला गया है बच्चों ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल फॉर्म करते हैं, तो लैम्डा की वैल्यू बताओ। तो आप एक बार डायग्राम बनाओ, मैं आपको बताता हूँ कैसे निकालेंगे लैम्डा की वैल्यू। अगर ये तीन पॉइंट मिलके इक्विलेटरल ट्रायंगल फॉर्म करते हैं तो इसका मतलब तीनों साइड की लेंथ क्या है बच्चों, इक्वल है। इन तीनों साइड की लेंथ निकाल लो और क्या रख दो, इक्वल, इसकी लेंथ, इसकी लेंथ और इसकी लेंथ, ठीक है। बट आपको तीन निकालने की जरूरत नहीं है, सिर्फ दो लेंथ आप निकाल लोगे ना तब भी आसान हो जाएगा क्वेश्चन। दो लेंथ कौन कौन सी निकालो, देखो ये ओरिजिन है ना जीरो जीरो, तो एक ये वाली लेंथ निकाल लो और एक ये वाली लेंथ निकाल लो, ठीक है। तो आप क्या करो, बस ए बी और ए सी को इक्वल पुट कर दो, चाहे तीसरी भी निकाल लो, लेकिन उसका कोई बेनिफिट है नहीं क्योंकि वो थोड़ा क्वेश्चन को लेंथ ही बना देगी। ए बी क्यों निकाल रहा हूँ, क्योंकि थ्री माइनस जीरो कितना होता है, थ्री इसका स्क्वायर प्लस और ये रूट थ्री माइनस जीरो यानी कि रूट थ्री और इसका क्या हो जाएगा स्क्वायर और इसका रूट हो गया। ऐसे ही बच्चों ए से लेके सी निकालना, ए से लेके सी क्या होगा बोलो, थ्री माइनस जीरो का whole square plus lambda minus zero का होल स्क्वायर। तो दोनों तरफ क्या कर दो, स्क्वेयरिंग कर दो। स्क्वेयरिंग करोगे तो बोलो ऐसा आ गया, नाइन से नाइन कट गया, तो लैम्डा स्क्वायर की वैल्यू बच्चों कितनी आ गई थ्री, तो लैम्डा की वैल्यू कितनी आएगी plus minus root three. Lambda की वैल्यू बच्चों कितनी आएगी plus minus root three. Option में कहीं नहीं दे रखा, नन ऑफ these. एक बार चेक कर लो, अपने को ये वर्टिसेस दे रखे हैं तीनों थ्री कोमा लैम्डा, इसकी लेंथ निकालेंगे तो क्या आएगा नाइन प्लस थ्री, ये आ गया, ठीक है। इसकी लेंथ निकालेंगे nine plus lambda square, nine से नाइन कट गया, लैम्डा स्क्वायर की वैल्यू थ्री, तो लैम्डा की वैल्यू क्या आ गई plus minus root three, option number D आ जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, ये आसान सा क्वेश्चन है। इसमें क्या बोला गया है, इफ these two points, मान लो ये पॉइंट है ए, ये पॉइंट है B, are equidistant from this point, ये पॉइंट है पी। जैसे मैं आपको डायग्राम बना के समझाता हूँ क्या मतलब है। ये बोला गया है कि ये जो दो पॉइंट है ना ए और बी, ये दोनों पॉइंट पी पॉइंट से इक्विडिस्टेंट है। इक्विडिस्टेंट का मतलब बच्चों क्या है कि ए की डिस्टेंस पी से और पी की डिस्टेंस पी से दोनों क्या है, सेम है। ऐसे जैसे आप ऐसे समझो इस क्वेश्चन को, मान लो ये दो सिटी है, इसको मैं बोल देता हूँ मान लो हिसार और इसको मैं बोल देता हूँ सिरसा, और यहाँ पे बीच में मान लो इनके क्या है फतेहाबाद। मान लो हिसार और फतेहाबाद की डिस्टेंस है 50 किलोमीटर और मान लेते हैं फतेहाबाद और सिरसा के बीच की डिस्टेंस भी कितनी है 50 किलोमीटर। तो हम क्या बोलेंगे कि फतेहाबाद जो है ना वो हिसार और सिरसा से सेम डिस्टेंस के ऊपर है, यानी कि Fatehabad is equidistant from Hisar and Sirsa, हम ये बोलते हैं। तो हम क्या बोल रहे हैं, ए इज या P is equidistant from this A and this point P. तो फिर अपने को क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या कि मैंने बताओ आप मेरे को, A P equal to B P, यानी कि ए से लेके पी निकालो या बी से लेके पी निकालो। अच्छा ये अगर डिस्टेंस इक्वल है तो इनका स्क्वायर भी इक्वल होगा। मैं स्क्वायर क्यों लिख रहा हूँ, ताकि मुझे डिस्टेंस फॉर्मूला लगाने के बाद वो स्क्वायर रूट का यूज ना करना पड़े। तो बस आप क्या करो, x minus two, A P कैसे निकालते हो, x two minus x one का whole square plus वाई माइनस वन का होल स्क्वायर। स्क्वायर रूट लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैंने पहले ही स्क्वायर कर दिया, ठीक है। फिर क्या करोगे, एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर और प्लस वाई माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस वाई प्लस टू का होल स्क्वायर। खोल दो इसको स्क्वायर को बस, A square plus B square minus two A B और इसका स्क्वायर ओपन करोगे A square plus B square minus two A B, ऐसे इसको सोल्व कर लो, X square plus one minus two X और ये बच्चों क्या आ जाएगा, Y square plus four plus में फोर वाई। अब देख लो जो जो चीज़ें कैंसिल हो रही है कैंसिल कर दो, X square Y square X square Y square plus four plus one plus one plus four, क्या बच गया सिर्फ अपना माइनस फोर एक्स माइनस के टू वाई और इक्वल टू माइनस के टू एक्स और प्लस के फोर वाई। सबको एक तरफ शिफ्ट कर दो, इन दोनों को इधर शिफ्ट कर दो, ठीक है। Minus two X plus four Y तो पहले ही सही था, ये माइनस फोर एक्स प्लस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, इक्वल टू क्या बच गया zero, four X minus two X यानी कि two X plus six Y equal to zero, two को लेके काट दो, X plus three Y equal to zero यानी कि एक्स प्लस थ्री वाई की वैल्यू बच्चों क्या आ गई जीरो, और ये अपने क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर सी। जो कंडीशन आपको क्वेश्चन में दे रखी है ना, बस आप उस कंडीशन को अप्लाई कर दो और आपके क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, the centroid of the triangle formed by this, this and this is at this point. यानी क्वेश्चन में ये कहा गया है कि एक ट्रायंगल जो इन तीनों पॉइंट से मिलके बनती है, कौन कौन सा पॉइंट, सेवन कोमा एक्स और बी है अपना वाई कोमा सिक्स और सी के कोऑर्डिनेट क्या है नाइन कोमा टेन। इस ट्रायंगल की बच्चों आपको क्या दे रखी है, सेंट्रोइड दे रखी है, कौन सा, ये वाले पॉइंट, यानी कि सेंट्रोइड के कोऑर्डिनेट अपने को दे रखे हैं, तो अपने को एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है ना, तो निकाल लेते हैं। सेंट्रोइड का फॉर्मूला आप सब जानते हो, ये जो सिक्स निकलता है सेंट्रोइड में एक्स कोऑर्डिनेट, ये कैसे निकलता है, तीनों एक्स कोऑर्डिनेट को ऐड करके थ्री से क्या करते हो बच्चों, डिवाइड ऐसे करते हो ना। ये थ्री कैसे निकलता है, तीनों जो पॉइंट्स है उनके वाई कोऑर्डिनेट को क्या कर दो बच्चों, ऐड और थ्री से क्या कर दो, डिवाइड, हो जाएगा क्वेश्चन सोल्व। वाई प्लस में सिक्सटीन इक्वल टू एटीन, तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई टू। यहाँ से बोलो एक्स प्लस में sixteen equal to nine, x की वैल्यू कितनी आ गई माइनस के सेवन आ गई। तो एक बार चेक कर लेते हैं, सिक्सटीन ये एटीन, टू बच गया और ये कितना आएगा अपना, यही पॉइंट है ना three, six comma three, three है तो three X plus six plus ten, X plus six plus में टेन, ये एक्स है ये सिक्स है और ये कितना है टेन, ठीक है। थ्री थ्री जा नाइन और नाइन में से सिक्सटीन माइनस करेंगे सेवन, तो यानी कि एक्स कोमा वाई आपको निकालना है, तो एक्स कोमा वाई क्या आ गया minus seven comma two, answer क्या आएगा अपना ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा, none of this. Next question देखो, इसमें क्या बोलता है, the perimeter of the triangle formed by this three point, यानी कि इन तीन पॉइंट से मिलके बनने वाली ट्रायंगल का पेरीमीटर। पेरीमीटर क्या होता है बच्चों, तीनों साइड का सम, यानी कि तीनों साइड की लेंथ निकाल लो और उन तीनों लेंथ को ऐड कर देना, वही क्या कहलाएगा आपका पेरीमीटर कहलाएगा। बोलो ए बी कितनी होगी, ये ए से लेके बी डिस्टेंस फॉर्मूला से निकालो, क्या होगी वन माइनस जीरो का होल स्क्वायर, और ये तो जीरो ही है तो ये क्या आ जाएगी बच्चों वन। ऐसे ही क्या निकालो बी सी, बी से लेके सी ये डिस्टेंस निकाल लो, वन और जीरो का डिफरेंस वन और इस वन और जीरो का डिफरेंस भी वन, तो ये क्या आ गई रूट टू। ऐसे ही क्या निकाल लो सी ए, सी ए निकाल दो। इसका डिफरेंस ज़ीरो और इसका डिफरेंस वन, यानी कि बच्चों क्या आ गई वन। सो पेरीमीटर, पेरीमीटर का मतलब क्या होता है? तीनों साइड का सम, तीनों साइड की लेंथ का सम, यानी one plus root two plus one. ये वन और वन मिलके क्या हो गया? Two, two plus root two, two plus root two, यानी ऑप्शन नंबर क्या आ गया? डी आ गया। पेरीमीटर का मतलब सिर्फ इतना होता है, तीनों साइड की लेंथ निकाल के उनको ऐड कर दो। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, अगर ये तीन पॉइंट बच्चों क्या है कोलिनियर, तो इसकी वैल्यू आपको बतानी है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कोलिनियर। अगर तीन पॉइंट कभी भी कोलिनियर गिवन हो तो मैंने आपको क्या बताया था क्लास के अंदर कि इस ट्रायंगल का एरिया क्या होगा, zero. Area of triangle A B C को बच्चों क्या पुट कर दो, जीरो के इक्वल। और एरिया कैसे निकालते हो आपको पता है ना, हाफ और पहला पॉइंट लिख दो ए कोमा जीरो, दूसरा पॉइंट जीरो बी, तीसरा पॉइंट वन वन। और मैंने क्या बताया था, फर्स्ट वाले पॉइंट को क्या करते हैं, रिपीट करते हैं, ए जीरो को रिपीट कर दो और इसकी वैल्यू क्या रख दो, जीरो के इक्वल। अच्छा अब ये वन बाय टू तो जीरो हो नहीं सकता, इस वन बाय टू को तो हटा दो। फिर इनको कैसे सोल्व करते हैं, ऐसे मल्टीप्लाई करते हैं ना, A into B zero into one और वन इंटू जीरो, फिर माइनस का साइन लगा के फिर नीचे से ऊपर ऐसे मल्टीप्लाई करते हैं ऐसे, तो A into one B into one और जीरो इंटू जीरो, इस तरीके से इक्वल टू क्या आ गया जीरो। सोल्व कर लो, A B minus A minus B equal to zero. इस माइनस ए माइनस बी को दूसरी तरफ शिफ्ट कर दो, ए प्लस बी हो जाएगा। अब जब भी कभी ऐसी इक्वेशन आ जाए ना आपके सामने और प्रूव ये करना है, यानी इसकी वैल्यू निकालनी है, तो आप तीनों टर्म को ए बी से क्या कर दो बच्चों, डिवाइड कर दो। तीनों टर्म को ए बी से क्या कर दो, डिवाइड। ये हो गया वन, ये ए से ए कट गया वन बाई बी, ये बी से बी कट गया वन बाई ए, यानी कि one by A plus one by B की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, वन। वन इस क्वेश्चन का क्या है, करेक्ट आंसर है। थर्टी थर्ड क्वेश्चन देखो, इसमें कहता है ये जो पॉइंट है ना, ये मिड पॉइंट है बच्चों किसका, of the line segment joining these three, these two points. मैं आपको एक डायग्राम बना के दिखाता हूँ। ये पॉइंट मान लो है ए और ये पॉइंट मान लेते हैं बी है, और ये बोला गया है कि ये जो एम पॉइंट है ना, ये मान लो ए है और ये बी है। ये जो एम पॉइंट है बच्चों, ये इस ए बी लाइन सेगमेंट का क्या है, मिड पॉइंट आपको दे रखा है, और अपने को वैल्यू निकालनी है किसकी, ए की। मिड पॉइंट फॉर्मूला अप्लाई करो बस। मिड पॉइंट फॉर्मूले में आप मुझे ये बताओ, ये जो एक्स कोऑर्डिनेट निकलता था ये कैसे निकलता था, इन दोनों एक्स कोऑर्डिनेट को ऐड करके टू से आप क्या करते थे, डिवाइड। तो बोलो कितना हो गया ये, माइनस एट बाई टू और माइनस एट बाई टू कितना होता है, माइनस के फोर। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, ए बाई थ्री की वैल्यू क्या आ गई, minus four by one, cross करोगे तो ए कितना आ गया, माइनस के ट्वेल्व, माइनस ट्वेल्व अपने इस क्वेश्चन का आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में फिर ये वही क्वेश्चन है कि ये तीन पॉइंट आपको बच्चों क्या दे रखे हैं, कोलिनियर दे रखे हैं। अगर तीन पॉइंट कोलिनियर है तो बताओ मेरे को, अभी मैंने क्वेश्चन कराया था ना, area of triangle A B C को क्या रख दो, जीरो, जीरो रखो, अपने आप ही पता लग जाएगा कौन सा ऑप्शन ट्रू होगा। तो एरिया कैसे निकालते हैं, हाफ बाहर लिखते हैं, फिर one two zero zero A B और फर्स्ट पॉइंट को क्या करते हैं, रिपीट करते हैं, इक्वल टू क्या आ गया, जीरो। तो फिर वही वन बाय टू को तो हटा दो, इनकी मल्टीप्लाई कर लो ऐसे, मल्टीप्लाई करो, वन इंटू ज़ीरो ज़ीरो और ज़ीरो इंटू बी ज़ीरो और ए इंटू टू कितना आ गया टू ए, ये होगी। फिर माइनस का साइन लगाओ, माइनस का साइन लगा के और फिर ऐसे मल्टीप्लाई करो इन तीनों नंबर्स की ऐसे, तो ये क्या आ गया बी, ये क्या आएगा ए इंटू ज़ीरो और ज़ीरो इंटू टू ज़ीरो, तो ये ज़ीरो आ गया। तो आंसर क्या आ गया बोलो, two A minus B equal to zero, यानी कि two A is equal to B, two A is equal to B होना चाहिए। ऑप्शन नंबर क्या आ गया, सी आ गया। थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन में क्या कहा गया देखो, the point which lies on the perpendicular bisector of the line segment joining these two points. देखो क्या मतलब है बच्चों, ये एक लाइन सेगमेंट है जो ए और बी को ज्वाइन करने से बनता है, है ना, यही दे रखा है। ये बोला गया है आपसे कि इस लाइन सेगमेंट का जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होगा, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का बच्चों मतलब क्या होता है, ये रेड वाली लाइन इसको क्या बोलते हैं, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। इसका मतलब होता है कि ये रेड वाली लाइन ए बी के ऊपर परपेंडिकुलर है, मतलब ये 90 डिग्री का एंगल बनाती है। और बाइसेक्टर, बाइसेक्टर का मतलब क्या होता है कि ये जो रेड लाइन है ये ए बी लाइन सेगमेंट को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करती है, यहाँ और यहाँ। इसका मतलब ये जो पॉइंट होगा ना बच्चों, ये एम, ये एम बोलो क्या हो गया, इसका मिड पॉइंट हो गया ना, M is the mid point of A B. और मिड पॉइंट आप निकाल सकते हो क्या, एम के कोऑर्डिनेट निकालो, बताओ क्या हो गया, minus two plus two by two, X one plus X two और Y one plus Y two by two. तो ये बच्चों क्या आ गया जीरो, और ये भी क्या आ गया जीरो। तो आप ये बताओ मेरे को, क्या ये जीरो जीरो पॉइंट आपको पता लग गया कि, कि कैसे आया? आपसे पूछा क्या गया क्वेश्चन में, देखो कहता वो पॉइंट बताओ जो इस परपेंडिकुलर बाइसेक्टर के ऊपर लाई करता है। तो इस परपेंडिकुलर बाइसेक्टर यानी कि इस रेड वाली लाइन के ऊपर क्या ये एम पॉइंट लाई नहीं करता? करता है ना एम पॉइंट, एम पॉइंट इसके ऊपर ही तो है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा, जीरो कोमा जीरो।